Samsung M31 Call Screen Change Setting नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी कातिकराच YouTube चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Samsung की डिवाइस में call screen change के से कर सकते हैं ठीक है तो आपको दोस्तों यहाँ पर by default setting मिल जाएगा काफी आसानी से और दोस्तों दो तरीके का setting यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते है call screen change करने के लिए ठीक है तो अगर आपको भी call screen change करना है तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखे आपको सब कुछ पता लग जाएगा और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें और अगर आप online पैसा कमाना चाते तो वीडियो description पर link मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा contact के अंदर पर जाके ठीक है यहाँ पर दोस्तों मान लिए आपको किसी के profile में picture rate करना है तो आप दोस्तों simply उनके profile में जाए उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के से आप photo set कर सकते हैं मैंने अल्रीडी set कर रखा है ठीक है इडिट के option पर जाके दोस्तों आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं गैलरी का option मिल जाएगा तो चेंज यहाँ से तो दोस्तों call screen को जो है आप contact पर photo दाल की भी आप change कर सकते हैं ठीक है specified wise आप इस चीज़ को कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको यहाँ पर call screen चेंज करना है पूरे के पूरी change कर देना है अगर दोस्तों आप contact पर जाके करते हैं कोई एक नंबर पर photo दाल देते हैं तो व अगर आप call setting पर जाते च्रीड पर क्लिक करते हैं और setting पर जाके call बेगरण आप set कर देते हैं जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पर वीडियो भी आपको मिल जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आपको call बेगरण का option भी मिल जाते हैं अगर आप यह option को सेलेक करते हैं तो सारे call screen चेंज हो जागा एक ही साथ में ठीक है तो यह एक दोस्तों काफी अच्छा option है तो दो option मैंने आपको उप्शन आपको यूज करना है आप कर सकते हैं अगर आपको ठट पटे application यूज करना है तो भी दोस्तों आप कर सकते हैं ठीक है तो अगर आपको यूज करना है कर सकते हैं उम्मिद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आओगा थेंक्स रो राचिंग